यहोशू अध्याई 21 यहोशू अध्याई 21 तब लेवियों के पुरुजों के घरारों के मुख्य मुख्य पुरुष अलियाजर याजक और नून के पुत्र यहोशू और इस्राइली गोत्रों के पुरुजों के घरारों के मुख्य मुख्य पुरुषों के पास आकर कनान दे के शिदो नगर में कहने लगे यहवा ने मुसा से हमें बसने के लिए नगर और हमारे पश्यों के लिए उन्हीं नगरों की चराईये भी देने की आग्या दिराई थी तब इस्राइलियों ने यहवा के कहने के अनुसार अपने अपने भाग में से लेवियों को चराईयों समे को यहुदी शमोन और बन्यामिनी के गोत्रों के भागों में से तेरह नगर मिले और बाकी कहातियों को एप्रेम के गोत्र के कुलों और दान के गोत्र और मनश के आधे गोत्र के भागों में से चिठ्री डाल कर दस नगर दिये गये और गेशुनियों को इस्साकार के गोत्र क कुलों और आशे और नप्ताली के गोत्रों के भागों में से और मनशक के उस आधे गोत्र के भागों में से भी जो पाशा में था चिठी डाल कर तेरह नगर दिये गए और कुलों के अनुसार मरारियों को रुबेन, गाद और जुबलुन के गोत्रों के भागों में से बारह नगर दिये गए जो आग्या यहवाने मुसा से दिलाई थी उसके अनुसार इस्राइलियों ने लेवियों को चरायों समेट यह नगर चिठ्ठी डाल कर दिये उन्होंने यहुदियों को और शमोनियों के गोत्र के भागों में से यह नगर जिनके नाम लिखिये है दिये यह न नाम पर निकली थी। अर्थात उन्होंने उनको यहुदा के पहाड़ी देश में चारो और की चराईयों समेथ केरियतरवा के नगर दे दिया जो अनाक के पिता अरवा के नाम पर कहलाया और हेब्रोन भी कहलाता है। परंतु उस नगर के खेट और उसके गाव उन्होंने या पून के पुत्र कालव को उसकी निजभूनी करके दे दिया। तब उन्होंने हारुन याजक के वंश को चराईयों समेथ खूनी के शरननगर हेब्रो और अपनी अपनी चराईयों समेथ लिबना, यतिर, एश्तमों, ह दोनों गोत्रों के भागों में से नव नगर दिये गए और बन्यमिन के गोत्र के भाग में से अपनी अपनी चरायों समेथ ये चार नगर दिये गए अर्थात, गिबोन, गेबा, अनातोत और अलोंग। इस प्रकार हरुनवंशी याजकों को तेरह नगर और उनकी चराया मिली। फिर बाकी कहाती लेवियों के कुलों के भाग के नगर चिठ्ठी डाल डाल कर एपरेम के गोत्र के भाग में से दिये गए अर्थात, उनको चरायों समेथ एपरेम के पहाड़ी देश में खुनी के श के नगर दिया गया, फिर अपनी अपनी चरायों समेथ गेजर, किबसेम और बैथेरों ये चार नगर दिये गए और दान के गोत्र के भाग में से अपनी अपनी चरायों समेथ एलतके, किबतोन, अयालोन और गत्रिमोन ये चार नगर दिये गए और मनश्र के आधे गोत्र क भाग में से अपने अपनी चरायों समेत तानात और गत्री मोन ये दो नगर दिये गए। इस प्रकार बाकी कहातियों के कुलों के सब नगर चरायों समेत दस्ट है रहे। फिर लेवियों के कुलों में के गेर्शोनियों को मनश्र के आधे गोत्र के भाग में से अपने अपनी चरायों समेत खुनी के शरननगर बाशान का गोलान और बेस्तरा ये दो नगर दिये गए। और इसाकार के गोत्र के भाग में से अपने अपनी चरायों समेत किशोन, दाबरत, यर्मुत और एंगन्नीम ये चार नगर दिये गए। हमोत दोर और करता ये तीन नगर दिये गए। किरशुनियों के कुलों के अनुसार उनके सब नगर अपने अपनी चरायों समेत ठहरे। अपने अपनी चरायों समेत बेसेर यहसा, कदेमोत और मेपात ये चार नगर दिये गए। और गाद के गोत्र के भाग में से अपने अपनी चरायों समेत खुनी के शरन नगर गिलादने का रामोत, फिर महनैम, मेश बोन और याजिर जो सब मिलाकर चार नगर हैं दिये गए। लेवियों के बाकी कुलों अर्था, मारारियों के कुलों के अनुसार, उनके नगर ये हिठ हैरे। इस प्रकार उनको बारह नगर चट्री डाल कर दिये गए। इस्राइलियों की निजभूमी के बीच लेवियों के सबनगर अपने अपनी चरायों समेत 48 ठहरे ये सबनगर अपने अपने चारोर की चरायों के साथ ठहरे ये सबनगरों की यही दशा थी इस प्रकार यहुआ ने इस्राइलियों को वह सारा देश दिया जिससे उनके पुरोजों से शपत खाकर देने को कहा था और वे उसके अधिकारी होकर उसमें बज गए और यहोवा ने उन सब बातों के अनुसार जो उसने उनके पुरोजोस से शपत खाका कही थी उन्हें चार ओर से विश्राम दिया और उनके शत्रों में से कोई भी उनके सामने टिक न सका यहोवा ने उन सबों को उनके वश्मे कर दिया जिकनी भलाई की बाते यहोवा ने इस्रायल के घराने से कही थी वहां उनमें से कोई भी बात की भी न छुटी सब की सब पूरी हुए